भलमनसी के सामने उनकी आँखें नहीं उठती थी। बच्चों, यहाँ पे देखिए ये जो लाइन है, उन्हें इस रकम की जरा भी परवाह न थी। लाला सदानंद को इसकी बिल्कुल चिंता न थी कि उन्होंने अपने पुरोहित की मदद की है। उन्हें पता था कि उनका पुरोहित जो है विवश है, जिस कारणवश वह उन्हें उधार नहीं लौटा पा रहा है। शादी राम की दिल में शांति न थी, क्योंकि उन्होंने कर्ज लिया था तो इसलिए उन्हें शांति न थी। उन्हें लग रहा था कि कैसे भी करके किसी तरह मैं उनके कर्ज वापस कर दूँ। वे सोचा करते कि यह कैसे भले मानस हैं जो अपनी रकम के बारे में मुझसे बात तक नहीं करते। देखिए, यहाँ लाला सदानंद इसलिए बात नहीं करते थे अपने पुरोहित से कि उन्हें लगता था, उन्हें पता था कि उनके पुरोहित उनके पैसे लौटाने के लिए बहुत चिंतित हैं। इसलिए लाला सदानंद उस पैसे की ज़िक्र ही नहीं करना चाहते थे, चर्चा ही नहीं करना चाहते थे, क्योंकि अगर वह एक बार भी पूछ देते तो इनकी जो परेशानी थी लाल पंडित शादी राम की, वह और बढ़ जाती। इसलिए लाला सदानंद उस पैसे की चर्चा ही नहीं करते थे और न उन्होंने पूछा। यही बात पंडित शादी राम को समझ में नहीं आती थी कि लाला सदानंद कितने भले व्यक्ति हैं कि उन्हें अपने पैसे की जरा भी परवाह नहीं है और उनकी भले मनसी की सामने उनकी आँखें नहीं उठती। अर्थात लाला सदानंद की अच्छे व्यवहार के कारण पंडित शादी राम उनको इतनी इज़्ज़त देते थे जिसके कारण उनकी आँखें पंडित ला, लाला सदानंद के आगे नहीं उठती थी। एक दिन लाला सदानंद किसी काम से पंडित शादी राम के घर गए। उनकी अलमारी में कई सौ बांग्ला, हिंदी और अंग्रेज़ी की मासिक पत्रिकाएँ देखकर बोले, यह क्या है पंडित जी? मासिक पत्रिकाएँ मीन्स मंथली जो मैगजीन आते हैं उसे कहा जाता है। पंडित शादी राम ने उत्तर दिया, पुरानी पत्रिकाएँ हैं। पंडित शादी राम ने कहा कि पुरानी मैगजीन है। बड़े भाई को पढ़ने का शौक था, वही इस पत्रिकाओं को मंगवाते थे। जब वे जीवित थे, मतलब अब वह मर चुके हैं, तो किसी को हाथ न लगाने देते थे। जब भाई जीवित थे तो किसी को हाथ लगाने की हिम्मत नहीं थी उनकी पत्रिकाओं को। अब इन्हें कीड़े खा रहे हैं, कोई पूछता भी नहीं। रद्दी में क्यों नहीं बेच देते? ये लाला सदानंद ने कहा कि जो रद्दी वाले आते हैं उन्हें बेच दो।
इनमें चित्र हैं। पंडित शादीराम ने कहा, इनमें चित्र हैं। जब कभी बच्चे रोने लगते हैं तो एक आध निकाल कर दे देता हूँ। मतलब एक आध पुस्तक निकाल कर दे देता हूँ। बच्चों का दिल बहल जाता है। पुस्तक से नहीं बहलता बच्चों, पुस्तक के अंदर बने चित्रों को देखकर, जैसे आपकी इस पुस्तक में ये चित्र बने हुए हैं, ये चित्र बने हुए हैं, इसी तरह मैगजीन में भी चित्र बने होते हैं जिन्हें देखकर बच्चों का मन बहल जाता था और रोना बंद कर देते थे। लाला सदानंद ने आगे बढ़कर कहा, दो, जरा देखें कैसे चित्र हैं। पंडित शादी राम ने कई सुंदर और रंगीन चित्र दिखाए। लाला सदानंद कुछ देर तक उलट पलट कर देखते रहे। उलट पलट कर मतलब पन्नों को ऐसे पलट कर देखते रहे। सहसा बोले, फिर अचानक बोलते हैं, ये चित्रकला के बढ़िया नमूने हैं। नमूने मतलब उदाहरण, एग्ज़ाम्पल, बढ़िया अच्छे चित्रकला मीन्स ड्राइंग के अच्छे उदाहरण हैं ये, नमूने हैं, एग्ज़ाम्पल हैं। अगर किसी शौकीन को पसंद आ जाए तो हज़ार दो हज़ार रुपए बड़ी आसानी से कमा सकते हैं। लाला सदानंद कहते हैं कि ये चित्रकला के अच्छे नमूने हैं। कई व्यक्तियों को कई चीज़ों का शौक होता है, किसी को चित्रकला का भी शौक होता है। अगर चित्रकला के शौक रखने वाले व्यक्ति को अगर ये तस्वीरें अच्छी लग जाएँ तो वह इन्हें हज़ार दो हज़ार में तुमसे खरीद सकते हैं। पंडित शादी राम ने एक ठंडी सांस भरकर कहा, ऐसा भाग्य होते तो यूँ धक्के ना खाता फिरता। पंडित शादी राम को लग रहा था कि इन बातों का कोई मोल नहीं है। वह कहते, मेरी किस्मत ऐसी कहाँ कि मुझे हज़ार दो हज़ार रुपए मिले। लाला सदानंद बोले, एक काम करो। शादीराम कहते हैं, क्या? आज बैठकर जितनी अच्छी अच्छी तस्वीरें हैं, सबको अलग छाट लो। बहुत अच्छा। जब यह कर चुके तो मुझे कहलवा दे। आप क्या करेंगे? मैं इनकी एल्बम बनवाऊँगा और आपकी तरफ़ से विज्ञापन दे दूँगा। विज्ञापन का अर्थ होता है बच्चों एडवर्टाइजमेंट। हो सकता है यह विज्ञापन किसी शौकीन के हाथ पड़ जाए और आप दो चार पैसे कमा ले। तस्वीरें बहुत बढ़िया हैं। अब लाला सदानंद कहते हैं, एक सजेशन देते हैं पंडित शादीराम को कि इन जितनी अच्छी अच्छी तस्वीरें हैं उनको एक जगह इकट्ठा कर लीजिए, ठीक है? और उनको इकट्ठा जब हो जाए तो आप मुझे इन्फॉर्म कर दीजिएगा, बता दीजिएगा। तो पंडित शादीराम कहते हैं कि मैं आपको ये बता के क्या करूँगा? तो लाला सदानंद अपने पंडित पुरोहित की मदद के लिए वह उस चित्रों का एक एल्बम बनवाएँगे और उसे विज्ञापन में दे देंगे। किसी व्यक्ति को पसंद आ जाएगा तो वह एल्बम खरीद लेगा। यह चित्रकला के अच्छे नमूने हैं, तस्वीरें बहुत बढ़िया हैं।